हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 एक से तेरह जुलाई वाला पेपर आ चुका है। मॉडल पेपर वन अपने इस वीडियो में कवर करेंगे, पूरा यही पेपर में आएगा। सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 में समय बहुत कम बचा आपकी परीक्षा में, जल्दी से रट डालो इन प्रश्नों को। लास्ट चौदह दिन बाकी है, जिनको सिलेक्शन चाहिए वो इस पूरे वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। चलिए आज की शानदार वीडियो को अपने शुरू करते हैं। वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा और जितने भी वीडियो में आपको क्वेश्चन कवर कराए जाएंगे सभी प्रश्नों को एंड तक रटते हुए चलिएगा और वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखिएगा, तभी आपको इस वीडियो से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं।
तो देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अलेक्जेंडर के अनुशिक्षक कौन थे? फटाफट से बताइए कमेंट में क्या होगा इसका आंसर। अलेक्जेंडर के अनुशिक्षक की बात करें तो ये थे अरस्तु। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, जिन्होंने भी कमेंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर जिसे ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है, ये कहाँ पर है? देखिए तेरहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर जिसे ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है, ये है दोस्तों कोणार्क में। तो यहाँ पे कोणार्क, यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिलालेखों में अशोक का नाम कितनी बार आता है? फटाफट से बताइए राइट आंसर क्या होगा। शिलालेखों में अशोक का नाम चार बार आता है। जिन्होंने भी ऑप्शन वन कमेंट किया आंसर में, सभी का आंसर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? पहली बार नोबेल पुरस्कार वर्ष 1901 में दिया गया था। ऑप्शन वन राइट आंसर होगा। जिन्होंने भी कमेंट किया है 1901, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा काउंसिल ऑफ स्टेटस में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? फटाफट से बताइए क्या आंसर होगा। अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन फोर को बारह सदस्य, तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है पंद्रह सौ उनचालीस में शेर शाह ने किस युद्ध में हुमायूं को हराया था? फटाफट से बताइए राइट आंसर क्या होगा। पंद्रह सौ उनचालीस में शेर शाह सूरी ने चौसा का जो युद्ध हुआ था, चौसा का, इस युद्ध में हुमायूं को हराया था। अगर आपने ऑप्शन थ्री को आंसर किया है कमेंट में तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झूमुर एक पारंपरिक नृत्य रूप है जो निम्नलिखित राज्यों में से किया जाता है। देखिए झूमुर जो होता है ये एक पारंपरिक नृत्य रूप है जो कि दोस्तों जो है ना असम राज्य में किया जाता है। अगर आपने ऑप्शन फोर को आंसर किया है ना तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी है जिसमें 20 प्रोटॉन है और 20 ही न्यूट्रॉन है? देखिए तत्व का द्रव्यमान संख्या हम निकालते हैं न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन से, तो यहाँ पे प्रोटॉन भी 20 है न्यूट्रॉन भी 20 है, तो 20 20 हो जाएगा 40। आंसर क्या आएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, घटोत्कच 290 से 305 ईस्वी तक शासन करने वाला ये किस राजवंश का राजा था? घटोत्कच की बात करते हैं तो ये गुप्त राजवंश का जो है ना राजा था। ऑप्शन वन अगर आपने कमेंट किया है ना आंसर, तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था? असहयोग आंदोलन को शुरू किया गया था वर्ष 1920 में। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कार्बन डाइऑक्साइड पानी में घुल जाती है तो यह क्या प्रदान करती है? देखिए, जब कार्बन डाइऑक्साइड पानी में घुलती है ना तो क्या होता है, कार्बोनिक एसिड ये प्रदान करती है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू अगर आप आंसर कर रहे हैं कमेंट में तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पाने वाले पहले गैर भारतीय कौन हैं? देखिए, ये आपका आज का होमवर्क क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन मैं आपको हमेशा देता हूं होमवर्क के रूप में, इसका आंसर अगर आपको पता है ना तो आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। एक क्वेश्चन है कि रामसर कन्वेंशन ये निम्नलिखित में से किससे रिलेटेड है? देखिए, रामसर कन्वेंशन की बात की जाए तो ये दोस्तों वेटलैंड्स आर्द्र भूमि से ये संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पे थ्री जो है ना वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता ये किसके द्वारा की जाती है? संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता ये लोकसभा का अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। अगर आपने आंसर किया है ऑप्शन टू को तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ पिचासी में मैसूर बंदरगाहों के माध्यम से इलायची और काली मिर्च के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया है टीपू सुल्तान ने। अगर आपने ऑप्शन टू को आंसर किया है ना तो आपका आंसर यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम भारतीय महिला निम्नलिखित में से कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली जो प्रथम भारतीय महिला थी वो थी सरोजनी नायडू। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी हड़प्पा सभ्यता के लिए मेसोपोटामिया के अभिलेखों में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया था? तो इसके लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग हुआ था। अगर आपने ऑप्शन टू को आंसर दिया है तो आपका आंसर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश में सबसे पुराना जो भूभाग है वो कौन सा है? देखिए, oldest land mass in Andhra Pradesh is, ये है गोदावरी बेसिन, गोदावरी घाटी। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीम बेटका ये मध्य प्रदेश के किस जिले में है? भीम बेटका की बात करते हैं तो ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। ऑप्शन टू अगर आप आंसर कर रहे हैं ना तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, होम रूल लीग आंदोलन में बेसेंट लीग की कितनी शाखाएं थी? होम रूल लीग आंदोलन में बेसेंट लीग की टोटल 200 शाखाएं थी। ऑप्शन यहाँ पे टू राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, झांसी में दशावतार मंदिर का निर्माण किसके शासकों के द्वारा किया गया था? देखिए झांसी में दशावतार मंदिर का जो निर्माण हुआ था ना, वो दोस्तों गुप्त शासकों के द्वारा किया गया था। ऑप्शन थ्री अगर आप आंसर कर रहे हैं तो आपका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधे की जड़ों से पत्तियों को जल देता है? देखिए पौधे की जड़ों से पत्तियों को जल देता है जाइलम। तो यहाँ पे ऑप्शन वन अगर आप आंसर कर रहे हैं तो आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह के इंडिया एक्ट फाइव ने किस बात को अवैध किया था? तो ये किया था दोस्तों दास प्रथा को। ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, the story of Indian archaeology. देखिए the story of Indian archaeology ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है एस एन रॉय के द्वारा। ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तरी गोलार्ध में साल का जो सबसे लंबा दिन है ना वो कौन सा होता है? उत्तरी गोलार्ध में साल का सबसे लंबा दिन होता है 21 जून। तो यहाँ पे अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन टू 21 जून को, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। देखिए ये थे 25 क्वेश्चन। अब आप बताइए कि आपने 25 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। जितने भी क्वेश्चन सही किए हैं कमेंट कर दीजिए फटाफट से, और साथ में वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और ऐसी ही और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।